Guys welcome to my channel. तो आज मैं बताने वाला हूँ the reason behind my decision of buying R one five V four, वो भी Intensity White colour में। तो मेरी bike white colour में खड़ी हुई सामने। तो इस वीडियो में मैं ये बताने वाला हूँ कि ये bike लेने का मेरा रीज़न क्या था और क्या मैं यही कलर लेने वाला था और बहुत कुछ तो वीडियो में आखिरी तक बने रहे। ये bike लेने के डिसीजन से पहले की बात पे आते तो सबसे पहले मेरे पास एक एन एस थी जिसकी मैंने वीडियो बना चुका हूँ बहुत सारी, तो देख लेना क्या क्या रीज़न है उसमें। बहुत कुछ प्रॉब्लम आ गई थी और उस गाड़ी को अभी हो चुके पूरे पाँच साल। तो पाँच साल एक ही गाड़ी ओन कर रहा था और वो गाड़ी थी नेकेड स्पोर्ट और ऊपर से बजाज। तो मेरे को ना ही इस बार बजाज लेना था और नेकेड स्पोर्ट तो थी ऑलरेडी, तो नहीं लेना था। बात करते नेकेड स्पोर्ट जो मेरे पास मैं ओन कर चुका हूँ तो उसकी एक फील अलग है और इस बार मेरा डिसीजन यही था कि मेरे को एक फेयर्ड bike लेना था। फेयर्ड bike में भी अब दो तीन ऑप्शन आ जाते हैं इस रेंज में, जैसे कि आर सी दो सौ, आर एस दो सौ और दो तीन है जो मतलब मुझे नहीं पसंद, पर ये जो दो नाम लिया तो वो दो एक ऑप्शन में थे मेरे, पर फिर भी मुझे बजाज में तो नहीं जाना था और के टी एम थोड़ा जो सबने सुन चुका है उसके बारे में <clears throat> बोलना तो नहीं चाहूँगा, पर वही इसलिए वो रीज़न नहीं था। और यामाहा मुझे जो पता था कि यामाहा एक बेस्ट ब्रांड है और यामाहा की वी फोर जो उसने न्यू लुक दिया है इसमें, वो भाई कितने प्यारे, कितने स्टनिंग लुक है, सबको पता है। मेरी bike लेने की जर्नी शुरू हुई थी लगभग मार्च या अप्रैल में से। तो उस टाइम पे मैंने आर वन फाइव लेने का कंफर्म कर लिया था और मैं जब शोरूम में गया था उस टाइम पे मुझे चाहिए थी मॉन्स्टर एनर्जी वाला एडिशन, पर वो डिसकंटिन्यू हो चुका था। तो प्रॉब्लम बहुत आ गई थी उसके। फिर दो तीन महीने मैं मतलब बहुत ज़्यादा सोचने पड़ गया क्योंकि वही कलर चाहिए था और जो न्यू वाला ब्लैक मैट है वो मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, क्योंकि उसमें जो गोल्डन एक्सेंट दिया इतना गंदा लगता है वो भाई, बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं पसंद आता वो। पता नहीं कुछ लोग कैसे ले लेते हैं, अब सबकी अपनी पर्सनल चॉइस है तो ठीक है, पर मुझे वो कलर बिल्कुल नहीं पसंद आता। इसलिए मैंने सोचा अब तो नई गाड़ी लेने का मतलब प्लान पूरा ख़त्म ही हो गया था। फिर मैं एक बार फिर से शोरूम गया और वहाँ पे देखा था ये white colour. उसके पहले मैंने यूट्यूब पे देख चुका था, उस टाइम पे मैंने सोचा था कि white colour यार bike में उतना ज़्यादा जचेगा नहीं, पर जब ये कलर आया, देखो भाई ये कलर जब मैंने इसको लाइव देखा तो ये जो फेयरिंग्स पे ये जो ग्राफिक्स है और जो ये golden rims, sorry golden suspension और ये ऑरेंज रिम्स, जो इतना इतना कूल बना दी ना ये गाड़ी को, इतनी सही कि कोई सुपर bike से कम नहीं लगती ये bike. तो जैसे पहली बार देखा मैंने भाई पूरा दीवाना हो गया था ये गाड़ी का मैं। तब से मैंने सोच लिया कि ये तो पक्का डन है। तो मैंने सोचा इस बार भी फिर फिर से डिसकंटिन्यू या कुछ ना प्रॉब्लम हो ही जाता है, वो सब ना हो, इसलिए तुरंत मैंने बुक कर लिया था। बस मैं देखने गया था ऐसे ही नॉर्मली, और जैसे गया बस गाड़ी बुक कर लिया। तो अब आप सिर्फ लुक देख के तो bike लेंगे नहीं, तो इसकी कुछ performance और कुछ फीचर और कुछ स्पेक्स बता देता मैं। तो 155 C C engine, liquid cool engine, और साथ में ही दोनों रेडियल टायर मिल जाते हैं ड्यूअल चैनल एबीएस मिल जाता है, क्विक शिफ्टर मिल जाता है और साथ में ही ट्रैक्शन कंट्रोल जो इस सेगमेंट में अभी तक किसी bike में नहीं मिला है। 155 या 200 ले लो 200 के भी अंडर में कोई गाड़ी में नहीं मिला है अब तक ये। तो एक ये नया फीचर और जो इसका लुक तो बात कर ही लिया मैंने, भाई हर बार आ जाके लुक ही आ जाता है तो यही है। तो ये सब देख के मैंने गाड़ी कंफर्म तो कर लिया था, ये कुछ और रीज़न थे। तो एक जिम्मेदार राइडर होने के नाते मैं अपना first hand ride experience share करूँगा इस bike से। तो मैंने ये गाड़ी अभी तक के चलाया सिर्फ 2000 कुछ किलोमीटर, तो देख लेते पहले कितने किलोमीटर्स हुए। किलोमीटर 2000 या 2100 कुछ हुआ है, तो इक्कीस सौ बयालीस मतलब twenty one hundred and forty two kilometres हुआ है। Twenty one hundred and forty two kilometres चलाने के बाद मेरे को ये गाड़ी का मतलब पूरा अंदाज़ा हो चुका है। तो जो इसका राइडिंग स्टांस है और जो जो फील आता है, जो राइडर को फील आता है भाई बहुत सही। जो मतलब हैंडलिंग है गाड़ी की, बहुत बहुत अच्छी हैंडलिंग है, पूरी कंट्रोल में रहती है। अगर जो पहली बार भी बंदा गाड़ी चला रहा है तो उसके हाथ में कंट्रोल में रहती है गाड़ी। अगर ऐसा नहीं कि एकदम बल्कि लुक है या फेयर्ड bike है तो कुछ डर लगेगा कहीं पे छोटी सी जगह पे मतलब गैप करने या कुछ करने, ऐसा कोई दिक्कत नहीं होता। और बात करते हैं इसके ऑफ रोड कैपेबिलिटी की, तो देख सकते हो ये मैं अभी इधर पे आया, मतलब थोड़ी अलग सी जगह है, मतलब <laughs> ऑफ रोड बोल सकते हैं इसको। यहाँ पे शायद स्प्लेंडर वेंडर ही आती है या स्कूटी वगैरह बड़े आराम से, तो मैं यहाँ पे लेके आया। मतलब ऑफ रोड भी मैं कर चुका हूँ इससे, मतलब ऐसे हैवी तो नहीं पर कर चुका, तो ऐसे भी कहीं दिक्कत नहीं दी है। मतलब भाई bike में कोई बुराई तो है नहीं। और आपको पता है यामाहा कितना रिलायबल है, जैसे गाड़ियों में मतलब कारों में टोयोटा वैसा बाइक्स में यामाहा तो पता ही होगा सबको, उसके इंजन के बारे में, उसके सर्विस के बारे में, उसके मतलब हर चीज़ जो भी फीचर और सब चीज़ भाई यामाहा मतलब पैसा थोड़ा ज़्यादा लेता है। हाँ बात करते हैं हम आर एस दो सौ या आर एस दो सौ की बात करते हैं, वो भी सेम रेंज में दो सौ सी सी दे देता है, पर वही है बजाज बजाज है, पता है। अगर उसके बारे में भी आपको नहीं पता होगा तो मेरी पुरानी वीडियोस देख लेना क्या क्या होता है बजाज के साथ। और के टी एम थोड़ी एक्सपेंसिव हो जाती है, पर ये दोनों के बीच रेंज में जो features प्रोवाइड करते हैं और जो मतलब लुक हर चीज़ अच्छा है इसका, हर चीज़। ऐसा कोई मतलब इसको चलाने के बाद कोई ऐसा बोलेगा नहीं कि तुमको छपरी हो, ये है वो जो भी, और ना ही इसको सस्ती bike बोलेगा, जो भी बोलेगा मतलब है भाई bike तो है, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं bike में। तो bike लेने के बाद अभी मेरे को शायद डेढ़ महीने हो चुके हैं, डेढ़ महीने या दो महीने के पास आ रहा है, मतलब दस दिन बचे हुए शायद। तो अब तक के मैंने सिर्फ एक ही मॉडिफिकेशन किया है, जो कि है ये लीवर गार्ड, जो कि देखो कितना प्यारा दिख रहा है। इस पर मैंने एक पूरी वीडियो बना चुका हूँ, वो भी देख सकते हो आप चैनल में जाके। तो फाइनली bike अपने हाथों में आ गई है और इसकी delivery वीडियो देखना है तो मैं आई बटन में डाल दूंगा, या फिर आप चैनल में जाके भी देख सकते हैं, क्योंकि बहुत ग्रैंड delivery हुई थी। तो delivery देखना तो मिस बिल्कुल मत करना। मैं वैसे ये डेढ़ महीने बाद डाल रहा हूँ ये वीडियो, पर delivery वीडियो बहुत अच्छी थी, रिस्पॉन्सेज भी अच्छे मिले थे। तो यही थी आज की वीडियो। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और ऐसी bike की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you.